दोस्तों अगर आप लोग कंफर्टेबल हो तो देखो आपके साथ कोई जोर जबरदस्ती तो नहीं है, तो आप कमेंट करके जरूर बताना कि भाई श्रीलंका ने जो अपना पिछला वनडे मैच आयरलैंड के साथ खेला तो आप सबने उसी मैच में स्मॉल लीग में कितना पैसा विन किया और ग्रैंड लीग में आपकी रैंक कौन सी आई थी। तो दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel sports fantasy Guruji में। और दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे श्रीलंका टीम के एक और वनडे मैच के फैंटेसी प्रेडिक्शन के बारे में जो श्रीलंका स्कॉटलैंड के साथ खेलने वाला है। अब दोस्तों अगर आप लोग इसी मैच में ग्रैंड लीग में अच्छी परफॉर्मेंस करना चाहते हैं तो भाई देखो इस मैच में आपने सेम ग्रैंड लीग का वही फॉर्मूला अप्लाई करना है जो आपने श्रीलंका आयरलैंड वाले वनडे मैच में अप्लाई किया था। अगर दोस्तों आपको फॉर्मूला याद नहीं है तो दिक्कत मत लो, वापस मैं वो विनिंग फॉर्मूला ग्रैंड लीग का आपको इस वीडियो में शेयर कर दूंगा। अगर दोस्तों आप लोग इस मैच में स्मॉल लीग में अच्छी परफॉर्मेंस करना चाहते हैं तो भाई देखो स्मॉल लीग का कोई स्पेसिफिक सेट फॉर्मूला तो है नहीं। स्मॉल लीग में अच्छी परफॉर्मेंस करनी है तो आपको पिच के बारे में पता होना चाहिए, आपको मौसम के बारे में पता होना चाहिए, आपको खिलाड़ियों के स्ट्रॉन्ग और वीक पॉइंट के बारे में पता होना चाहिए। अगर आपके पास से इंफॉर्मेशन है तो आप लोग स्मॉल लीग में भी अच्छी परफॉर्मेंस कर पाएंगे। ये सारी इंफॉर्मेशन भी मैं आज आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर दूंगा। लेकिन दोस्तों ये मैच में एक छोटी सी दिक्कत है। अब दिक्कत क्या है कि भाई क्रिकेट वर्ल्ड कप क्वालिफायर का मैच नंबर 19 है। आप कहोगे भाई तो मैच नंबर 19 है तो इससे क्या दिक्कत है? दोस्तों दिक्कत यह है कि मैच नंबर 19 है और ये क्वालिफायर के लीग मैचेस से श्रीलंका स्कॉटलैंड दोनों ही टीमें नेक्स्ट राउंड में क्वालिफाई कर चुकी है और ये दोनों ही टीमें इस मैच में अपनी प्लेइंग इलेवन में चेंजेस कर सकती है। जैसे आपने देखा है जिम्बाब्वे टीम में, जिम्बाब्वे टीम ने तीन बड़े चेंजेस किए। इवन कप्तान एरविन नहीं खेला, गेंदबाज चटारा नहीं खेला, गेंदबाज ब्लेसिंग नहीं खेला, ठीक है। तो इसी तरह इस मैच में दोनों ही टीमें कुछ चेंजेस कर सकती हैं। हालांकि दिक्कत की बात नहीं है, दोनों ही टीमें इस मैच में क्या कुछ चेंजेस करेंगी और जिन खिलाड़ियों के प्लेस पे नए खिलाड़ियों की टीम में एंट्री होगी वो कौन से खिलाड़ी होंगे और क्या उनको अपनी फैंटेसी टीम में लेना है, आज इस सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको मैच स्टार्ट होने से पहले इस वीडियो में शेयर कर दूंगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और साथ ही में ध्यान रखना अगर आपने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो भाई जल्दी ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। क्योंकि देखो मैच स्टार्ट होने से पहले मैं आपको एक अच्छी प्रिपरेशन करा दूंगा, लेकिन टॉस के बाद आगे चल के मेरे पास कोई भी फर्दर इंफॉर्मेशन आएगी अपने फाइनल टीम कॉम्बिनेशन के साथ आपको telegram channel में शेयर कर दूंगा। इसलिए दोस्तों आप लोग जरूर हमारे यूट्यूब और telegram channel को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए अब वीडियो में आगे चलें। सबसे पहले बात करेंगे दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग 11 के बारे में। तो भाई देखो श्रीलंका की जो टीम है इनकी बैटिंग में तो ये मैच में कोई भी चेंजेस नहीं होगा, क्योंकि श्रीलंका की टीम के पास जो ये बल्लेबाज मौजूद है इन सब के अलावा इनकी टीम के पास कोई विकल्प बचता भी नहीं है बेंच पे, तो इनकी टीम की बल्लेबाजी में तो शायद ये मैच में कोई चेंज होगा, ठीक है। तो बल्लेबाजी को लेकर आप टेंशन ना लो। अब श्रीलंका की टीम दोस्तों चाहे तो इस मैच में गेंदबाजी डिपार्टमेंट में चेंजेस कर सकती है। अभी तक लहिरू कुमारा तीन मैच खेल चुके हैं और कसुन रजिता तीन मैच खेल चुके हैं। चमीरा आपके पूरी तरह फिट नहीं थे, तो दोस्तों अब चमीरा पूरी तरह फिट हो चुके हैं और कप्तान शनाका ने पिछले मैच के बाद कहा था कि हम देखते हैं देखेंगे मैच से पहले कि हम चमीरा को टीम में शामिल कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर चमीरा ये मैच खेलता है तो लहिरू कुमारा को ये लोग बाहर कर देंगे। देखो चमीरा लहिरू कुमारा श्रीलंका टीम के सबसे इंपॉर्टेंट गेंदबाज हैं और श्रीलंका टीम नहीं चाहेगा कि भाई चमीरा जो है इंजरी के बाद वापस आ रहा है और लहिरू कुमारा भी काफी बार मैच खेलते खेलते बीच में इंजर्ड हो जाता है, तो दोनों ही खिलाड़ियों को एक साथ एक मैच में खिलाएं और ये मैच वैसे भी इंपॉर्टेंट नहीं है और कहीं दोनों ही गेंदबाज इंजर्ड हो गए तो लेने के देने पड़ सकते हैं, तो इसलिए मुझे लगता है अगर चमीरा खेला तो लहिरू कुमारा बाहर जा सकता है। दूसरा भाई श्रीलंका टीम के पास चमिका करुणारत्ने भी है, इनकी टीम के पास पतिराना भी है, तो इनका टीम चाहे तो इस मैच में रजीता के प्लेस पे करुणारत्ने या पतिराना को खिला सकता है। तो ये कुछ पॉसिबल चेंजेस है जो श्रीलंका की टीम इस मैच में कर सकती है। यानी दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में जो भी प्रिपरेशन कराऊंगा उसके बाद आपको क्लियर हो जाएगा कि आज इस मैच में हमें कौन कौन से खिलाड़ियों को अपनी फैंटेसी टीम में लेना है। अगर मैं स्कॉटलैंड टीम की बात करूं तो दोस्तों देखिए मैंने कुछ खिलाड़ियों को ग्रीन सिग्नल दिया है। ग्रीन सिग्नल का मतलब यह है कि इन खिलाड़ियों को आप लोग अपनी फैंटेसी टीम में जरूर लेना। स्कॉटलैंड की टीम से ब्रेंडन मैकमुलन है और साथ में आपको ग्रीव्स का जो है वो ग्रीन सिग्नल आएगा, ठीक है। तो इन दोनों को तो लेना है। अब इनका टीम क्या चेंजेस कर सकता है, अगर दोस्तों मुनेसी पूरी तरह फिट है, ठीक है, अगर मुनेसी पूरी तरह फिट है तो मैक इंटोस को मैक इंटोस को बाहर जाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि मुनेसी अंदर आ सकता है तो उस केस में मैक इंटोस को बाहर जाना पड़ेगा अगर ये पूरी तरह फिट है। इसके अलावा इनकी टीम ने पिछले मैच में नील को खिलाया था, ठीक है, तो नील ने दोस्तों गेंदबाजी तो अच्छी की थी, लेकिन इनकी टीम के पास चॉइस की बात करें तो ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज हमजा ताहिर की चॉइस अवेलेबल है, तो हमजा ताहिर को ये लोग खिला सकते हैं, या फिर इनकी टीम के पास ऑलराउंडर खिलाड़ी जैरविस मौजूद है, ठीक है, तो जैरविस को भी लोग खिला सकते हैं। तो ये दो पॉसिबल चेंज स्कॉटलैंड की टीम से इस मैच में हो सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं भाई ग्रैंड लीग का फैंटेसी टीम कैसे बनाएंगे, ठीक है। तो भाई ग्रैंड लीग का फैंटेसी टीम कैसे बनाएंगे, सारा खेल आपका टॉस पे डिपेंड करेगा, ठीक है। टॉस पे क्यों डिपेंड करेगा, देखो मैं आपको सारी चीज इस वीडियो के अंदर समझाऊंगा। ये भाई बुलवायो की पिच रिपोर्ट है, आप लोग जानते हैं मैच क्वींस पार्क में खेला जाएगा। और दोस्तों मैंने आपको कितनी बार समझाया है कि हरारे के कंपैरिजन में यहाँ पे जो पिच है बल्लेबाज के लिए कहीं ज्यादा अच्छा है और यहाँ की पिच के अंदर बाउंस अच्छा है, जिसके चलते बल्लेबाजों को अपने शॉट की वैल्यू मिलती है। यहाँ पे बाउंड्री हरारे के कंपेरिजन में छोटी है, इसलिए हरारे के कंपेरिजन में यहाँ पे आपको ज्यादा हाई स्कोरिंग मैचेस भी देखने को मिल सकते हैं। लेकिन एक कंडीशन है, कंडीशन क्या है कि आपको ये पता होना चाहिए मैच कौन दो टीमों के बीच है। अगर मैच स्ट्रॉन्ग और वीक टीम के बीच है तो भाई कंडीशन कुछ भी हो, स्ट्रॉन्ग टीम ही मैच विन करेगा, चाहे पहले बल्लेबाजी करे चाहे गेंदबाजी करे, चाहे पिच में तेज गेंदबाजों को सपोर्ट है चाहे पिच में स्पिन गेंदबाजों को सपोर्ट है, मैच आपका कौन सी टीम विन करेगा जो आपकी स्ट्रॉन्ग है। और दोस्तों यही कुछ चीजें इस वेन्यू पे खेले गए पिछले चार वनडे मैचेस में आपको देखने को मिली। अब देखो 25 जून 2023 को श्रीलंका आयरलैंड के बीच मैच हुआ। अब आप लोग जानते हैं कि भाई भारतीय समय अनुसार तो ये मैच साढ़े बारह बजे स्टार्ट होगा, लेकिन लोकल टाइम सुबह नौ बजे हो जाएगा। सुबह नौ बजे होगा तो पिच में मॉइस्चर है और मॉइस्चर होने के चलते जो भी टीम टॉस विन करती है सीधे टॉस जीत के क्या करेगा, पहले गेंदबाजी करने का फैसला करेगा। क्योंकि पिच में मॉइस्चर है तो तेज गेंदबाजों को दोस्तों टीम चाहेगी मेरे मदद मिले, दूसरी पारी में तेज गेंदबाजों को पिच से मदद कम मिलती है, इसलिए टीम क्या कर रही है, टॉस जीत के क्या पहले करती है गेंदबाजी का फैसला। लेकिन ये मैच की कोई इंपॉर्टेंस तो है ही नहीं और ये दोनों टीमें सुपर सिक्स में क्वालिफाई कर चुकी है। तो अगर ये दोनों टीमें अपने आप को चैलेंज करना चाहे तो एक बार फिर कह रहा हूं टॉस जीत के बल्लेबाजी का फैसला कर सकती है। अब दोस्तों आयरलैंड की टीम में देखो टॉस जीता, गेंदबाजी का फैसला कर लिया, लेकिन स्ट्रॉन्ग टीम कौन थी, श्रीलंका। 325 का टारगेट सेट किया, आयरलैंड टीम को 192 पे ऑल आउट किया और मैच को 133 रन से विन कर लिया। तो समझ आया स्ट्रॉन्ग टीम मैच विन करेगा, चाहे पहले बैटिंग करे चाहे बाद में बल्लेबाजी करे। 23 जून 2023 को देखो ओमान श्रीलंका के बीच मैच हुआ, स्ट्रॉन्ग टीम श्रीलंका है, ओमान टीम को बल्लेबाजी मिली, 98 स्कोर किया पहली पारी में, श्रीलंका ने 15 ओवर में टारगेट को चेस कर दिया। फिर आप देख लो 21 जून 2023 को आयरलैंड स्कॉटलैंड के बीच मैच, आयरलैंड की टीम ने 286 का रन का टारगेट सेट किया। तो ये दोनों टीमें आप कह सकते हैं बैलेंस थी, ठीक है। तो ये दोनों टीमें बैलेंस थी, लेकिन चेस वाली टीम के पास एडवांटेज था। तो स्कॉटलैंड टीम ने रोमांचक मुकाबले में 289 स्कोर करके मैच जीत लिया। लेकिन देखो पूरे 50 ओवर आयरलैंड ने बल्लेबाजी की और 50 ओवर आपके स्कॉटलैंड ने बल्लेबाजी की, ठीक है। अगर बराबरी की टीम है तो बराबरी का टक्कर का मुकाबला हो सकता है। उससे पहले श्रीलंका यूएई के बीच मैच था, श्रीलंका ने 355 किया, यूएई की टीम सिर्फ 180 रन स्कोर कर पाई, ठीक है। तो पिच का आपको सारा मामला समझ आ गया। अब दोस्तों आपने ग्रैंड लीग में फैंटेसी टीम कैसे बनाना है, टॉस हुआ, टॉस के बाद देख लो श्रीलंका इस मैच में क्या कर रहा है। अगर श्रीलंका इस मैच में पहले बल्लेबाजी कर रहा है तो आपने श्रीलंका टीम के जो टॉप पांच छह बल्लेबाज हैं इनको आंख बंद करके फैंटेसी टीम में लेना है, ठीक है। क्या करना है, आंख बंद करके इन सबको फैंटेसी टीम में लेना है। अगर दोस्तों आपने पिछला मैच देखा हो, जरूर कुशल मेंडिस स्कोर नहीं कर पाया था, निशंका के भी ठीक ठाक रन थे, करुणा रत्ने की अच्छी बल्लेबाजी थी, समर विक्रमा की अच्छी बल्लेबाजी थी, चरित्र श्रीलंका की भी और धनंजय डी सिल्वा की, यानी इनकी टीम ने पहले बल्लेबाजी की अच्छा टारगेट सेट किया, बल्लेबाजों ने अच्छी परफॉर्मेंस की। तो श्रीलंका टीम अगर पहले बल्लेबाजी कर रही है, ठीक है, तो आपने श्रीलंका टीम के इन बल्लेबाजों को टीम में लिया। फिर आप जब बात करते हैं श्रीलंका गेंदबाजी करने दूसरी पारी में आएगा, तो दूसरी पारी में स्पिन गेंदबाजों को अच्छी मदद मिल सकती है। वनिंदु हसरंगा, महेश तीक्षणा, आपने दोनों को फैंटेसी टीम में लिया था। वनिंदु तिक्साना ने अच्छी परफॉर्मेंस की, प्लस में लहिरू कुमारा खेल रहा है तो लहिरू है, अदरवाइज इस मैच में चमीरा खेलेगा तो फिर आपने चमीरा को फैंटेसी टीम में जगह देनी है, ठीक है। तो इस तरह से आपका ग्रैंड लीग में बन गया टीम एक। तो उसके बाद देखना है श्रीलंका टीम इस मैच में पहले गेंदबाजी कर रहा है, तो पहले गेंदबाजी करेगा तो भाई पिच से तेज गेंदबाजों को मदद मिलने के चांस है। उसके बाद मान लेते हैं श्रीलंका इस मैच में चमीरा के साथ खेल रहा है और दूसरे तेज गेंदबाज पतिराना के साथ है, तो चमीरा पतिराना को टीम में लेना है। फिर शनाका टीम का तीसरा तेज गेंदबाज का रोल प्ले करेगा, फिर आपने शनाका को टीम में लेना है और स्पिन गेंदबाज वनिंदु हसरंगा, ठीक है। तो श्रीलंका टीम से गेंदबाज हो जाएंगे। और जब आपने यहाँ पे श्रीलंका टीम के बल्लेबाजी की बात करें, अगर स्कॉटलैंड पहले बल्लेबाजी कर रही है तो आप मान के चल रहे हैं श्रीलंका टीम की क्वालिटी गेंदबाजी है जिनके सामने शायद स्कॉटलैंड अच्छा ना कर पाए, तो फिर आप क्या करेंगे उस केस में चरित्र श्रीलंका को फैंटेसी टीम में नहीं लेंगे, उस केस में समारा विक्रमा को फैंटेसी टीम में लेने से पहले सोचेंगे, तो इनकी टीम के टॉप तीन या चार बल्लेबाजों को टीम में लेना है। इस तरह आपका दूसरा फैंटेसी टीम बन जाएगा, ठीक है। तो समझ आया टॉस के बेस पे कैसे अपने ग्रैंड लीग का फैंटेसी टीम बनाना, ठीक है। अब दोस्तों इनकी टीम से दो प्लेयर मैकमुलन और ग्रीव्स, इन दोनों को टीम में लेना है। अब क्यों लेना है, क्योंकि मैं आपको कह चुका हूं कि भैया जो श्रीलंका टीम है, देखो इनकी टीम के गेंद बल्लेबाजों को हमेशा क्वालिटी लेग स्पिन गेंदबाज परेशान करते हैं, ठीक है। पिछला मैच आयरलैंड टीम के साथ था, मैंने कहा था कप्तान पे डिपेंड करेगा, अगर वो ग्रेट डिलैनी को पूरे दस ओवर गेंदबाजी देगा तो डिलैनी को विकेट मिलेंगे। डिलैनी ने उस मैच में दो बल्लेबाजों को आउट किया था। सेम चीज है, अगर इस मैच में लेग स्पिन गेंदबाज ग्रीव्स को इनकी टीम ने पूरे दस ओवर गेंदबाजी कराए तो इनके विकेट चटकाने के चांस इंक्रीज हो जाएंगे, ठीक है। तो ये दो तो हो गए, लेकिन स्मॉल लीग की टीम में और कौन कौन से खिलाड़ियों को टीम में लेना है, किससे हम कप्तान वाइस कप्तान बना सकते हैं, अब ये सारी इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा, ठीक है। तो पिच तो आपको समझ आ गया, ये डिपेंड करेगा स्ट्रॉन्ग और वीक टीम के बीच मैच है, स्ट्रॉन्ग टीम विन करेगा चाहे पहले बैटिंग करे चाहे गेंदबाजी करे। लेकिन इस वेन्यू के ऊपर ध्यान रखना कि भाई अगर मैं कंपैरिजन कर रहा हूं बल्लेबाज और गेंदबाजों का, तो बल्लेबाजों ने गेंदबाज के कंपैरिजन में आपको ज्यादा फैंटेसी पॉइंट दिए हैं। तो आप लोग क्या करेंगे, जब अपनी फैंटेसी टीम बनाएंगे तो सबसे पहले से बल्लेबाजों को प्रेफरेंस देंगे जो बल्लेबाजी करने के साथ गेंदबाजी करें या गेंदबाजी करने के साथ बल्लेबाजी। फिर आप लोग अपनी फैंटेसी टीम में बल्लेबाजों को प्रेफरेंस देंगे और सबसे आखिर में आप लोग अपनी फैंटेसी टीम में गेंदबाजों को प्रेफरेंस देंगे, ठीक है। और जब दोस्तों आप लोग अपना फैंटेसी टीम बना रहे हैं ग्रैंड लीग का और मल्टीपल टीम कॉम्बिनेशन बना रहे हैं, तो एक बात का ध्यान रखना कि जैसे श्रीलंका टीम दोस्तों ये मैच विन करे, आप श्रीलंका टीम के फेवर में मैच बना रहे हैं यानी कि टीम कॉम्बिनेशन बना रहे हैं, तो श्रीलंका टीम के बल्लेबाज अच्छा करेंगे और श्रीलंका टीम के गेंदबाज ही अच्छा करेंगे। आप यहाँ पे देख लो, श्रीलंका आयरलैंड का मैच था, ओमान श्रीलंका का मैच था, सेम चीज थी, और श्रीलंका यूएई का मैच था, उस मैच में भी क्या हुआ था, आपके जो श्रीलंका टीम है उसकी टीम के बल्लेबाजों ने अच्छा किया, गेंदबाजों ने अच्छा किया, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना जब श्रीलंका टीम के फेवर में फैंटेसी टीम बना रहे हो, और जब दोस्तों आप लोग फैंटेसी टीम स्कॉटलैंड टीम के फेवर में बनाओगे तो वो फैंटेसी टीम आपका बनेगा जिस तरह इक्कीस जून दो को मैच हुआ कुछ ऐसा, ठीक है। उसमें श्रीलंका भी अच्छा कर रही है, स्कॉटलैंड भी अच्छा कर रही है, लेकिन एन मौके पे स्कॉटलैंड मैच में बाजी मार रही है, ठीक है। तो ऐसे आपके फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन अब बन जाते हैं। अब दोस्तों गेंदबाजी में बात करें, तेज स्पिन का कोई मतलब नहीं है। पारी के हिसाब किताब से बात करें तो सिंपल सी बात है, अगर श्रीलंका टीम पहली पारी में गेंदबाजी करेगा तो श्रीलंका टीम के गेंदबाज विकेट ज्यादा लेंगे, श्रीलंका टीम दूसरी पारी में गेंदबाजी करेगा तो श्रीलंका टीम के गेंदबाज दूसरी पारी में विकेट ज्यादा लेंगे। यानी जो टीम मैच विन करेगा उसी टीम के उस पारी में विकेट लेने के चांस इंक्रीज हो जाएंगे जब वो गेंदबाजी करेगा, ठीक है। श्रीलंका इस वेन्यू में पिछले तीन मैच जीत गया है और स्कॉटलैंड की टीम ने एक मैच जीता है। अब जल्दी से हम बात करते हैं भाई श्रीलंका टीम के टॉप छह बल्लेबाज against opposition player type since 2023, यानी श्रीलंका टीम में जो टॉप छह बल्लेबाज हैं, नाम आपके सामने लिखे हैं, इन लोगों ने वर्ल्ड कप क्वालिफायर के अंदर किस तरह परफॉर्मेंस की है अपोजिशन प्लेयर टाइप के सामने, ठीक है। तो दोस्तों सीधी सी बात है, किसी भी स्पेसिफिक टाइप के गेंदबाज ने परेशान नहीं किया, बाकी सब टीमें श्रीलंका टीम के कंपेयर में काफी कमजोर है और वेस्ट इंडीज से इनका मुकाबला हुआ नहीं। अब देखो इनकी बल्लेबाजों की एवरेज पैंसठ की चल रही है, स्ट्राइक रेट चल रहा है एक सौ चार का, तो इस मैच में एक बार फिर एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं अगर श्रीलंका पहले बल्लेबाजी करे तो भाई आराम से तीन सौ का टारगेट सेट कर सकती है, क्योंकि स्ट्राइक रेट एक सौ चार का और बैटिंग औसत पैंसठ का, ठीक है। तो श्रीलंका टीम की बल्लेबाजी मुझे स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है कंपेयर में स्कॉटलैंड के। इनकी टीम के लिए करुणा रत्ने ने तीन मैच में दोस्तों सोलह किया, वनिंदु हसरंगा ने लगातार तीन मैच में कम से कम पांच बल्लेबाजों का आउट किया है और तीन मैच में इनके पास सोलह विकेट है, ठीक है। तो ये दो खिलाड़ियों को फैंटेसी टीम में आपने जरूर लेना है। अब देखो पथुम निशंका मेरी फैंटेसी टीम में जाएगा, इस वेन्यू पे एवरेज 57 का, स्ट्राइक रेट 80 का है। और दोस्तों पिछले तीन लीग मैच की बात करें, दो बार स्टार्ट अच्छा मिला, पिछले मैच में पीस करके आउट हो गया था। फिर आएंगे हमारे पास करुणा रत्ने। करुणा रत्ने भाई पिछले मैच में मेरी फैंटेसी टीम में वाइस कप्तान थे। क्यों वाइस कप्तान थे? क्योंकि श्रीलंका अफगानिस्तान के बीच एक वनडे श्रृंखला हुई, मैंने करुणा रत्ने को फैंटेसी टीम में लिया, इसने पहले मैच में परफॉर्मेंस नहीं किया, मुझे गालियां पड़ी कि भैया तूने करुणा रत्ने को क्यों टीम में लिया। और उस मैच के बाद आज तक करुणा रत्ने ने जितने भी मैच खेले लगातार परफॉर्मेंस की। मैंने सोचा यार जब ये लगातार परफॉर्मेंस कर ही रहा है तो क्यों ना इस खिलाड़ी को वाइस कप्तान बनाया जाए, रिस्क तो था लेकिन मैंने बनाया, इसने सेंचुरी ठोकी और उस मैच में आराम से विन कर लिया। इस वेन्यू पे एवरेज एक सौ आठ का, स्ट्राइक एक सौ तीन का, तो करुणा रत्ने भी फैंटेसी टीम में जाएगा, भले इस मैच में जीरो स्कोर करे। कुशल मेंडिस फैंटेसी टीम में है दोस्तों। इस इस वेन्यू पे बात करें तो 57 का एवरेज है। पिछले तीन मैच की बात करें, एक बार बल्लेबाजी मिला 78 किया, दूसरे में बैटिंग नहीं मिला, तीसरे में जीरो पे आउट हो गया। लेकिन आप लोग जानते हैं पोटेंशियल है और जिस दिन बल्ला चल गया, जैसे प्रैक्टिस मैच में 105 किया था, इस तरह की बल्लेबाजी करने का मादा रखता है, ठीक है। सामने उतनी क्वालिटी की गेंदबाजी भी नहीं है, तो आप कुशल मेंडिस को भी टीम में लेंगे। अगर टीम पहले बल्लेबाजी करी है, समारा विक्रमा भी आपकी फैंटेसी टीम में जाएंगे, क्योंकि देखो इस लीग के अंदर जब भी बल्लेबाजी मिली सेवेंटी थ्री एट्टी टू किया, दूसरे मैच में बैटिंग इनके पास था नहीं। चरित्र श्रीलंका, ठीक है, अगर पहले बल्लेबाजी कर रही है तो ही सोचना, और उस केस में भी कप्तान वाइस कप्तान बनाने के बारे में तो शायद ही सोचे, क्योंकि देखो अड़तालीस not out, अड़तीस और बल्लेबाजी नहीं किया। इसका मतलब क्या हुआ कि श्रीलंका टीम के अगर ऊपरी क्रम के बल्लेबाज को हमने फैंटेसी टीम में लिया और हमने ऊपरी क्रम के बल्लेबाज को टीम में कप्तान वाइस कप्तान बनाया, तो हम चाहते हैं ऊपरी क्रम के जो बल्लेबाज हैं वो ज्यादा गेंदों का सामना करें। वो जितनी ज्यादा बॉल का सामना करेंगे चरित्र श्रीलंका को कम बॉलिंग खेलने का मौका मिलेगा और जितनी कम बॉल ये खेलेगा उतने कम रन स्कोर कर पाएगा। तो इसलिए अगर आपने ऊपरी क्रम के सारे बल्लेबाजों को लिया, उसके साथ आपकी फैंटेसी टीम में श्रीलंका है, तो फिर यही एक्सपेक्टेशन रखना कि चालीस पचास रन स्कोर कर दे। अगर ऊपरी क्रम के बल्लेबाजों को टीम से ड्रॉप करते हैं तो निचले क्रम के बल्लेबाजों को ज्यादा चांस मिलेगा और उस केस में आप श्रीलंका को फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान बनाएंगे। धनंजय डी सिल्वा वापस से सेम चीज आपका दोस्तों जो चरित्र श्रीलंका के साथ अप्लाई हो रहा है, इनके साथ अप्लाई हो रहा है, बयालीस नोट आउट है और गेंदबाजी टीम के कप्तान पे भाई कहीं करवानी नहीं करवानी, ठीक है। बाकी मार्क वुड ने छह बॉल में चार रन देकर एक बार ही आउट कर रखा है। टीम के कप्तान शनाका, शनाका को कौन दिक्कत कर देता है? लेग स्पिन गेंदबाज, ठीक है। अपोनेंट टीम में लेग स्पिन गेंदबाज कौन है? ग्रीव्स। और ग्रीव्स को आज इस मैच में सही टाइम पे सही जगह स्कॉटलैंड ने यूज किया तो कौन आउट होगा? शनाका। नहीं किया तो रन कौन मारेगा? शनाका, ठीक है। अब दोस्तों आप कहोगे कि यार इन सबको बल्लेबाजी तो मिल रहा है, ये तो पिछले मैच में पांच रन बना पाया। तो भाई देखो बात ऐसी, मैच होता है पूरे पचास ओवर का, ठीक है, चालीस ओवर आपके ऊपर के चार बल्लेबाज खेल रहे हैं, फिर वो रन रेट को एक्सेलेरेट करने के चक्कर में आउट हो रहे हैं। अब बॉल बल्ले, अब बॉल बचे कुल साठ और जितने भी बल्लेबाज आएंगे ये तो आंख बंद करके पहली बॉल पर बड़ा शॉट मारेंगे, संपर्क हो गया वेल एंड गुड, नहीं हुआ तो आउट हो जाएंगे। तो ये चीज इन लोगों के साथ रहती है, ठीक है। फिर आपका वनिंदु हसरंगा फैंटेसी टीम में नो डाउट कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं। पिछले देख लो तीन मैच में कितने बल्लेबाजों को आउट किया, सोलह को, तो भैया ये तो टीम में जाएगा और कप्तान भी बन जाएगा। तिक्साना अगर टीम पहले गेंदबाजी करिए तो ड्रॉप करने का रिस्क लेंगे, अगर टीम दूसरी पारी में गेंदबाजी करती है तो इसको टीम में लेंगे, ठीक है। पिछले तीन मैच में तीन बल्लेबाज को आउट कर चुका है। लहिरू कुमारा शायद ही मैच नहीं खेलेगा, चमीरा खेलेगा तो चमीरा को लूंगा, अगर ये खेल रहा है तो इसको भी ले लूंगा। रजीता खेला पहली पारी में गेंदबाजी तो लूंगा, दूसरी पारी में गेंदबाजी तो नहीं लूंगा। पतिराना खेला तो पतिराना को फैंटेसी टीम में हम शामिल कर लेंगे, ठीक है। अब सेम वे में स्कॉटलैंड टीम की बात करेंगे दोस्तों। स्कॉटलैंड टीम के टॉप छह बल्लेबाज सामने अपोजिशन टाइप के सामने, अपोजिशन प्ले टाइप के सामने, ठीक है, छह बल्लेबाजों के नाम है, तो इनका एवरेज देख लो कितने का है, तैंतालीस पॉइंट छह का। श्रीलंका का कितना था, I think पैंसठ के आसपास था, तो आराम से बात करें तो बीस का तो डिफरेंस आपका यही आ जाता है। स्ट्राइक रेट की बात करते हैं, इनका है नाइंटी थ्री का, श्रीलंका का हंड्रेड पार था, ठीक है। तो बैटिंग किसका स्ट्रॉन्ग हो गया, बैटिंग स्ट्रॉन्ग हो जाता है श्रीलंका का, और इसलिए इस मैच में श्रीलंका टीम के मैच विन करने के चांस है। अगर इस मैच को स्कॉटलैंड विन करना चाहती है तो श्रीलंका टीम की बैटिंग को कोलैप्स करना पड़ेगा, उसी के बाद ये लोग मैच विन कर सकते हैं। और बल्लेबाजों को जिस तरह से परफॉर्मेंस अब तक करते आए हैं इस तरह की परफॉर्मेंस देना पड़ेगा, ठीक है। तो जब ग्रैंड लीग की टीम बनेगी आपके स्कॉटलैंड टीम के फेवर में, तो इन पॉइंट को आपने ध्यान रखना है।
अब देखो मैकमुलन, दोस्तों जब स्कॉटलैंड की टीम ने पहला मैच खेला ना, कहा था मैकमुलन को फैंटेसी टीम में वीसी कर देना, उस मैच में इस खिलाड़ी ने पांच बल्लेबाजों का आउट किया था और I think मैंने इसको वीसी भी किया था और आपको चॉइस भी दी थी कि आप इसे वीसी बना सकते हैं। ग्रीव्स ने पिछले मैच में पांच बल्लेबाजों का आउट कर दिया, जिस वजह से इनके पास छह विकेट आ चुके हैं, ठीक है। वैसे देखो बैटिंग साथ पे करेगा तो भाई मेरे को दिक्कत नहीं, मैं टीम में भी ले लूंगा। और लेग स्पिन गेंदबाज ऊपर से, वैसे श्रीलंका टीम के सामने आप लोग जानते हैं हमेशा मैं लेग स्पिन गेंदबाजों को टीम में प्रेफरेंस देता हूं। अब देखो मैकब्राइड आ गया स्कॉटलैंड टीम का, मैं नहीं लूंगा टीम में, क्यों नहीं लूंगा? ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने देखो बयासी बॉल में इकतालीस तीन बार, लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने इकसठ बॉल में चौंतीस चार बार आउट हो गया, यानी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है। श्रीलंका टीम में चलो मान लेते हैं ऑर्थोडॉक्स में नहीं है, लेफ्ट आर्म मीडियम नहीं है, लेकिन भाई उनके पास क्वालिटी स्पिन गेंदबाज है, क्वालिटी तेज गेंदबाज है, तो इसलिए स्मॉल लीग की टीम में नहीं ले रहा हूं मैं। ग्रैंड लीग में लेना है तो आप ले सकते हो, मैं स्मॉल लीग की टीम में नहीं लूंगा। वैसे ये वेन्यू पे जब इसने मैच खेला 56 रन स्कोर भी किया था और ये वेन्यू पे स्कॉटलैंड की टीम ने इसको गेंदबाजी दी थी और इसने एक बल्लेबाज का आउट किया था, ठीक है। तो वेन्यू के हिसाब से ग्रैंड लीग की टीम में देख लेना, बाकी स्मॉल लीग की टीम में दूरी बना सकते हो। फिर आपका आ गया क्रॉस। अब क्रॉस का लेग स्पिन के सामने देखो उनतीस बॉल में चौदह एक बार आउट हो गया, उधर वनिंदु हसरंग है, इसको एक बार फिर से मान लेते हैं पच्चीस तीस की अच्छी स्टार्ट मिल जाएगी, लेकिन जैसे वनिंदु हसरंग आएगा दिक्कत इसको होनी है, ठीक है। वैसे ही वेन्यू पे एवरेज सैंतालीस का, स्ट्राइक रेट बयासी का है, सीनियर प्लेयर है, पोटेंशियल है, ग्रैंड लीग में देख लेना, स्मॉल लीग में मैं इसको फैंटेसी टीम में नहीं ले रहा हूं। मैकमुलन की बात करें, तीनों मैच में जबरदस्त परफॉर्मेंस है। हालांकि जब पिछली बार इस वेन्यू पे खेला बल्ले के साथ दस था और गेंदबाज में पांच बल्लेबाजों का आउट किया था, ठीक है। फैंटेसी टीम में और कप्तान वाइस कप्तान की चॉइस भी आपकी बनेगा, चाहे ग्रैंड लीग खेल लो स्मॉल लीग खेल लो। रिची बैरिंगटन की बात करें, टीम का कप्तान, और टीम का कप्तान हमेशा वो खिलाड़ी होता है जो टीम को लगता है कि सबसे अच्छी उनकी टीम के अंदर है, ठीक है। तो बैरिंगटन बल्लेबाज शायद अच्छे होंगे इसलिए है, और दोस्तों है भी रिसेंट टाइम में अच्छी परफॉर्मेंस उन्होंने स्कॉटलैंड के लिए किया भी है। तो देखो पहले मैच में तो खास कमाल दिखाया नहीं, मैंने इसको लिया था टीम में, उसके बाद सेंचुरी मार दी, फिर साठ स्कोर कर दिया। तो इसको आप लोग स्मॉल लीग की फैंटेसी टीम में चाहो तो ले सकते हो। बल्लेबाज अच्छा है, टैलेंटेड है, लेकिन सामने क्वालिटी स्पिन गेंदबाजी रहेगी तो उनके सामने किस तरह से हैंडल करेगा ये थोड़ा सा सवाल है। थॉमस की बात करें, लेग स्पिन के सामने सामने वनिंदु हसरंगा, कहानी खत्म, मैं ले ही नहीं रहा भाई टीम में। माइकल लीसक लेग स्पिन गेंदबाज वनिंदु हसरंगा 43 बॉल में चार बार आउट हो चुका है, स्कोर 33 किया है, स्कोर मान माफ कीजिए 43 किया, ठीक है। और गेंदबाजी टीम इससे पार्ट टाइम टाइप सा ही करा रहा है। तीन मैच में एक बल्लेबाज को आउट किया है, बस एक बार 91 नोट आउट किया। अगर मुझे इस मोहल्ले की फैंटेसी टीम में किसी बड़े खिलाड़ी को ड्रॉप करना है, एक ऐसा प्लेयर जो हाई परसेंटेज सिलेक्शन वाला है, लेकिन मुझे टीम से उसको ड्रॉप करना है अपनी जीत के चलते, ठीक है, मुझे अपनी जीत के चलते ड्रॉप करना है और मुझे फर्क नहीं पड़ता, यानी कि फर्क नहीं पड़ते का मतलब मैं फैंटेसी में हार भी जाऊंगा तो अपनी हार को पचाना जानता हूं। मुझे फैंटेसी में हार हो गया तो मैं कहूंगा कोई दिक्कत नहीं, अगले मैच में विन कर लूंगा। उस कंडीशन में माइकल लीसक को मैं फैंटेसी टीम से ड्रॉप कर सकता हूं, ठीक है। ग्रीव्स फैंटेसी टीम में जाएगा भाई, गेंदबाजी के चलते टीम में ले रहा हूं। वैसे ऑफ ब्रेक गेंदबाजों के सामने इसका टिक पाना मुश्किल है, सामने तिकसाना रहेगा, ठीक है।
मार्क वॉट की बात करें तो भाई अभी तक इस लीग में बल्ले के साथ अच्छा किया, गेंदबाजी में कोई खास है नहीं, तीन बल्लेबाजों को आउट किया। इस वेन्यू पे उनतीस ओवर में सिर्फ दो बल्लेबाजों को आउट कर पाया है, तो ये वेन्यू अभी तक मार्क वॉट को ज्यादा रास नहीं आया, ठीक है। इसके बाद चलते हैं आपके शरीफ के पास। तो शरीफ ने दोस्तों तीन मैच में चार बल्लेबाजों को आउट किया और एक ही मैच में चार बल्लेबाजों को आउट कर दिया था। बल्लेबाज में आप इनसे ज्यादा एक्सपेक्टेशन रखें ना, वैसे इनकी टीम अगर पहली पारी में गेंदबाजी करती है तो भाई आप इसको टीम में ले सकते हो। इस वेन्यू पे छब्बीस ओवर में सात बल्लेबाजों को आउट कर चुका है। अगर स्कॉटलैंड पहली पारी में गेंदबाजी कर रही है तो शरीफ को फैंटेसी टीम में आप ले सकते हो। सोल की बात करें, इस वेन्यू पे अट्ठारह ओवर में एक सौ उनतीस रन के पांच बल्लेबाजों को आउट किया है, तीन मैच में इसके पास चार विकेट है, ठीक है। वैसे टीम का विकेट टेकिंग गेंदबाज है, स्कॉटलैंड पहले गेंदबाजी करे तो फैंटेसी टीम में लेने के बारे में सोचना, चेस में आप दूरी बना सकते हैं। नील नील पिछले मैच में खेला था, एक बल्लेबाज को आउट कर दिया था, ठीक है। तो ये आपके सारी इंफॉर्मेशन थी। अब दोस्तों हम बात करेंगे फाइनल फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन के बारे में। आपने वीडियो देखा, आपको समझ आ गया भाई ग्रैंड लीग की टीम कैसे बनाऊंगा, स्मॉल लीग की फैंटेसी टीम कैसे बनाऊंगा, टॉस से पहले मैंने कैसे अपनी फैंटेसी टीम बनाई है, कौन से खिलाड़ियों को टीम में कप्तान वाइस कप्तान बनाया, ये सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। लेकिन उससे पहले दोस्तों एक काम आपको करना पड़ेगा, छोटा सा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, आपको इस वीडियो से कुछ भी नया सीखने को मिला है, तो भाई आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, ये आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों अगर आप लोग इस वीडियो पे लाइक करेंगे आपका प्यार और सपोर्ट मिलेगा, और जब मुझे आपका प्यार और सपोर्ट मिलेगा तो मैं क्या करूंगा, इस तरह के शानदार वीडियोस रोजाना आपके लिए क्रिएट करूंगा। तो इसलिए आपने इस वीडियो को लाइक करना है। दूसरा, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लेकिन रोजाना आप लोग फ्री में इस तरह के शानदार वीडियोस देखना चाहते हैं, तो भाई आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट, अगर आपने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया, जरूर ज्वाइन कर लेना। ऑलरेडी एक लाख पैंतालीस हजार लोग अभी तक हमारे साथ telegram channel में जुड़ चुके हैं। आपने ज्वाइन नहीं किया, मैं नहीं जानता किस बात का वेट कर रहे हैं, क्योंकि telegram channel में टॉस के बाद मैं अपनी फाइनल टीम फ्री में शेयर करता हूं। और जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया, ये जो सारा गेम है टॉस डिपेंडेंट है। हमें देखना पड़ेगा श्रीलंका टीम पहले बैटिंग कर रहा है या श्रीलंका टीम गेंदबाजी कर रहा है, उसी के अकॉर्डिंग फैंटेसी टीम बनेगा। अब आपको पता है टॉस पे गेम कुछ ज्यादा ही डिपेंडेंट है, तो टॉस के बाद फैंटेसी टीम में चेंजेस हो सकते हैं, ये बात आप भी जानते हैं। जब भाई मेरे पास ये फीचर है कि टॉस को देखते हुए मैं अपनी फैंटेसी टीम में चेंजेस कर सकता हूं, तो क्यों ना इस चीज का पूरा फायदा उठाया जाए। इसलिए कह रहा हूं, अगर आपने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया, भाई ज्वाइन कर लेना, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दूंगा, क्लिक करना, telegram channel को आप ऑटोमेटिक ज्वाइन कर लोगे। अब देखो मैंने अपनी फैंटेसी टीम में कौन कौन से खिलाड़ियों को लिया। मैं मान के चल रहा हूं श्रीलंका पहले बैटिंग कर रहा है, ठीक है, तो फैंटेसी टीम में कुशल मेंडिस है, फैंटेसी टीम में समर विक्रमा है, ठीक है। तो ये दोनों कीपर बल्लेबाज मेरी फैंटेसी टीम में जगह बना रहे हैं। इसके बाद श्रीलंका टीम के ओपनिंग बल्लेबाज निशंका, करुणारत्ने मेरी फैंटेसी टीम है, ठीक है। यहाँ पे मुझे लगता है कि आपको कोई डाउट नहीं है चारों खिलाड़ियों के साथ। फिर मैंने लिया वनिंदु हसरंगा को, मैंने लिया तिक्साना को। मैंने क्या कहा, मैं मान रहा हूं कि श्रीलंका पहले बैटिंग करेगा और दूसरी पारी में गेंदबाजी करेगा। दूसरी पारी में गेंदबाजी करेगा तो तिक्साना टीम में जाएगा और एक तेज गेंदबाज मैं मान रहा हूं कि चमीरा इस मैच में खेल सकता है, ठीक है। खेला ठीक है, नहीं खेला तो फिर अगर लहिरू ही खेल रहा है तो हम लहिरू को फैंटेसी टीम में लेंगे, तो जो भी तेज गेंदबाज है उसको, ठीक है। तो जो इंफॉर्मेशन मैंने आपको वीडियो में दी उसी के बेस से फैंटेसी टीम बनाए।
अगर इस मैच में श्रीलंका टीम पहले गेंदबाजी करता है तो उस केस में समर विक्रमा को ड्रॉप करते हुए हम एक और श्रीलंका टीम के गेंदबाज को फैंटेसी टीम में ले सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज हो गया। अब बात करते हैं स्कॉटलैंड की टीम से। तो भाई देखो स्कॉटलैंड टीम से दो प्लेयरों को तो टीम में लेना है जो परफॉर्मेंस करे चाहे ना करे। एक तो मैकमुलन हो गया, एक आपका ग्रीव्स हो गया। मैकमुलन वीसी बन गया, ग्रीव्स मेरी फैंटेसी टीम में। इसके बाद मेरे पास माइकल लीसक है। अब मैंने आपको क्या कहा था, अगर भाई इस मैच में मुझे एक हाई परसेंटेज सिलेक्शन वाले प्लेयर को फैंटेसी टीम में ड्रॉप करना है, यानी कि मुझे रिस्क लेना है, और अगर मुझे फैंटेसी में लॉस होता है तो मैं अपने लॉस को हजम कर सकता हूं, ऐसा मैं सोच के चल रहा हूं, तो फिर भाई मैं माइकल लीसक को ड्रॉप करूंगा। अगर आप लोग पुराने फैंटेसी रूल के साथ खेल रहे हैं तो फिर माइकल लीसक के प्लेस पे आराम से आपकी फैंटेसी टीम में गेंदबाज आ जाएगा, ठीक है। एक गेंदबाज आराम से आ जाएगा। ऑलरेडी आपकी फैंटेसी टीम में तीन स्कॉटलैंड के प्लेयर है, ये चौथा स्कॉटलैंड का गेंदबाज आपकी फैंटेसी टीम में आ जाएगा लीसक को यहां से ड्रॉप करने के बाद। अगर दोस्तों आपको आपकी फैंटेसी टीम में कम से कम तीन बल्लेबाज चाहिए ही चाहिए तो आप बैरिंगटन को टीम में शामिल कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से मेरा फैंटेसी टीम बना है। टॉस से पहले कप्तान वनिंदु हसरंग है, वाइस कप्तान मैकमुलन है। अगर आप लोग पुराने फैंटेसी रूल के साथ खेल रहे हैं, मैंने आपको बता दिया कैसे आपका फैंटेसी टीम बनने वाला है, ठीक है। बाकी कोई अपडेट होगी टॉस के बाद टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सबको वीडियो पसंद आया है और आप सबने इस वीडियो को पूरा जरूर देख लिया होगा। अगर नहीं देखा देख लो, क्योंकि आप सबके साथ मेरी एक बार फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप इस वीडियो को पूरा देखो। और हाँ, टॉस के टाइम आपके साथ मुलाकात होगी telegram channel में भी। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया ज्वाइन जरूर कर लेना। telegram channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।